ये video science class ten chapter twelve का पार्ट इलेवन है और अब हम कुछ न्यूमेरिकल को सॉल्व करने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग अपने फॉर्मूला को पढ़ लेते हैं। तो हम लोगों ने अभी तक चार फॉर्मूला को पढ़ा था। सबसे पहला हम लोगों ने फॉर्मूला क्या पढ़ा है? I is equal to Q by T. दूसरा हम लोगों ने क्या पढ़ा है? V is equal to W by Q. तीसरा V is equal to I R. और चौथा हम लोगों ने पढ़ा है R is equal to rho L by A. तो इन्हीं चार फॉर्मूला को हम लोग यूज करते हैं और बहुत सारे न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं। तो ये हम लोग देखते हैं सबसे पहला numerical, how much current will an electric bulb draw. तो आई बराबर यहाँ पर क्या है, क्वेश्चन है, फ्रॉम अ 220 वोल्ट सोर्स, और वी बराबर क्या है आपका 220 वोल्ट दिया गया है। If the resistance of the bulb, bulb filament is 1200 ohm, तो आप देख सकते हैं यहाँ बल्ब फिलामेंट का रेजिस्टेंस क्या है, R is equal to 1200 ohm दिया हुआ है। तो जैसा मैंने बताया है फॉर्मूला को आपको देखना है और फिर समझना है कि कौन सा फॉर्मूला हम लोग यूज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं V is equal to I R, इसी फॉर्मूला का उपयोग हम लोग करेंगे। तो V is equal to क्या होता है, I R, और आपको आई पूछा गया है तो I is equal to क्या हो जाएगा, वी बटा आर। तो आप इसका आसानी से यहाँ सॉल्यूशन कर सकते हैं। वी आपको पता है, आर आपको पता है, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यह आ जाएगा पॉइंट वन एट एम्पियर। ध्यान आपको यह देना है कि हमेशा यूनिट को लिखते हुए प्रश्न को बनाना है। चलिए एक और प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर प्रश्न बी यह दिया गया है, how much current will an electric heater coil draw. तो आई बराबर आपका क्वेश्चन मार्क है, वी आपको दिया है 220 वोल्ट दिया है और साथ में आपको रेजिस्टेंस दे दिया है 100 ओम का। तो इसी फॉर्मूला पे हम लोग बना देंगे V is equal to क्या होता है, I R होता है। तो यहाँ पर यदि आपको आई का मान पूछा है तो क्या हो जाएगा, वी बटा आर हो जाएगा, और वी बटा आर आपको देख सकते हैं यहाँ पर क्या हो जाएगा, 2.2 एम्पियर हो जाएगा। इस प्रकार से आप प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आप देख सकते हैं, the potential difference between the terminals of an electric heater is 60 volt. V बराबर क्या है, 60 वोल्ट दिया गया है। When it draws a current of 4 ampere, यदि आई का मान कितना दिया गया है, 4 एम्पियर, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आर का मान हम लोग निकाल सकते हैं। आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, वी बटा आई, और ये क्या हो जाएगा आपका 60 वोल्ट बटा 4 एम्पियर, और ये हो जाएगा आपका 15 ओम। तो आर का मान आपको पता चल गया, आर इज इक्वल टू क्या हो गया, 15 ओम। और फिर बोलता है कि इसी को आप what current will the heater draw if the potential difference is increases, increased to 120 volt. यदि यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ जाता है 120 वोल्ट, तो फिर यह यहाँ पर कितना करंट यह खींचेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर V का मान क्या हो गया, 120 वोल्ट। R तो नहीं बदलेगा तो R उतना ही हो गया। तो यहाँ पर I का मान हम निकाल सकते हैं, I बराबर क्या हो गया, V बटा R। तो आप देखिए कि यह कितना करंट खींचेगा, तो 8 एम्पियर का करंट खींचेगा। इस प्रकार से आप प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ आपने देखा दो प्रश्नों को एक साथ मिलाकर बनाया गया है।
तो आइए एक नए प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि इस प्रश्न में रेजिस्टिविटी को निकालने के लिए कहा गया है। यहाँ पर रेजिस्टेंस दिया गया है R is equal to twenty six ohm, जबकि यहाँ पर वायर का लेंथ दिया गया है L is equal to one metre. Temperature आपको लिखने का जरूरी नहीं है। और यहाँ पर ये जो वायर लिए लिया गया है उसके क्रॉस सेक्शन का जो डायमीटर है वह दिया गया है आपका 0.3 mm। तो D बराबर आपका दिया गया है 0.3 mm। तो सबसे पहले तो आपको यह करना है कि mm में यदि कोई प्रश्न हो या फिर सेंटीमीटर में हो तो उसको आप मीटर में चेंज कर लें। स्टैंडर्ड एसआई यूनिट आपको यहाँ पर यूज़ करना है ताकि ताकि आपका आंसर क्या हो, सही हो सके। तो ये सबसे पहले इसको हम लोग चेंज करेंगे। तो आप देख सकते हैं यदि मिलीमीटर से मीटर में चेंज करना है तो इसको डिवाइड करना होगा 1000 से, तो ये हो गया 0.3 mm डिवाइडेड बाय 1000 और ये क्या हो जाएगा मीटर। तो आप यहाँ से इसको इस प्रकार से कर सकते हैं 10, तो ये हो जाएगा three into ten to the power minus four metre. इसका मतलब डी बराबर क्या हो गया, three into ten to the power minus four metre. तो इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर यदि आपको d का वैल्यू पता है तो आप r का वैल्यू निकाल सकते हैं। R is equal to क्या हो जाएगा, d बाय टू। तो यहाँ d क्या है आपका, three into ten to the power minus four metre और बटा क्या हो जाएगा दो। तो ये क्या हो जाएगा आपका r का वैल्यू हो जाएगा। और हम लोगों को क्रॉस सेक्शन का एरिया निकालना होता है क्योंकि फॉर्मूला में उसका उपयोग हुआ, तो a is equal to क्या हो गया, पाई आर स्क्वायर, क्योंकि इसको हम लोग एक सर्कल मान रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. पाई के जगह पाई का मान रख देंगे और आर के जगह क्या लिख देंगे, three into ten to the power minus four metre by क्या लिख देंगे टू। इस प्रकार आपका ए का मान हो जाएगा। तो आपको देख सकते हैं कि आर का मान पता है आपको, एल का मान पता है, ए का मान पता है। तो फॉर्मूला हम लोग देखते हैं R is equal to rho L by A. तो यहाँ रो का मान यदि निकालना है तो आर इंटू क्या हो जाएगा, ए बटा एल। आर आप देख सकते हैं 26 ओम है, ए जैसे मैंने बताया 22 by seven into three into ten to the power minus four by two का होल स्क्वायर हो जाएगा ये, और बटा नीचे क्या हो जाएगा आपका वन मीटर, क्योंकि यहाँ लेंथ क्या है वन मीटर। तो यहाँ आप मीटर लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ मीटर लिखना जरूरी है। तो आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपको ये आंसर आ जाएगा। तो आप इसको खुद से ही सॉल्व कर सकते हैं यहाँ पर। तो जब आप सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे कि यह रेजिस्टिविटी किसका है, मैंगनीज का, जो कि आप 12.2 यहाँ पर जो टेबल है उससे इसको देख सकते हैं। तो इस प्रकार से प्रश्नों को हम बनाते हैं।
आइए अभी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न को हम लोग देखते हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में भी बहुत बार पूछा जाता है। A 4 ohm resistance wire is doubled on it, calculate the new resistance of the wire. तो आप देख सकते हैं एक वायर है, इसी वायर का प्रयोग करके, मतलब इसी वायर को डबल करके हम लोग को न्यू वायर बनाना है। तो ये वायर कैसा है, मान लीजिए कि ये वायर का लंबाई क्या है एल, और क्रॉस सेक्शन का एरिया क्या है ए। तो जो न्यू वायर बना उसको कैसे बनाना है, तो इसी के लंबाई को इस प्रकार से ये लंबाई है तो इसको हाफ पर से इस प्रकार से आपको मोड़ देना है और इस प्रकार से ये नया वायर आपको बनाना है। तो आप देखेंगे कि ये जो नया वायर है, ये देखिए ये जो नया वायर है इसका लेंथ क्या हो जाएगा, लेंथ तो एल बाय टू हो जाएगा। मान लीजिए नया लेंथ हम लोग एल डैश मानते हैं तो वह क्या हो जाएगा एल बाय टू। तो नया क्रॉस सेक्शन का एरिया ए डैश कितना होगा ये हम लोग को पता करना होगा। सबसे पहले ए डैश का एरिया निकालना होगा। तो मैं आपको बताता हूं इसको कैसे बनाएंगे। तो आप देखेंगे कि इसी वायर का उपयोग करके हम लोगों ने ये वायर बनाया है, मतलब दोनों का वॉल्यूम तो बराबर होगा। तो यदि हम लोग माने इसका वॉल्यूम we one और इसका वॉल्यूम माने we to, तो ये दोनों तो वॉल्यूम बराबर होंगे। और मान लीजिए इसको आप एक वायर को सिलेंडर समझते हैं तो इसका वॉल्यूम क्या हो गया एल इंटू ए। तो ये, ये दोनों तो वॉल्यूम बराबर हैं, तो इसका वॉल्यूम क्या हो गया L by two into A dash, या फिर एल बाय टू ना करके हम लोग बोलते हैं एल डैश, और एल डैश की जगह हम लोग क्या लिख देंगे एल बाय टू, नया वॉल्यूम। तो यहाँ से आपको ए डैश का मान पता सक-, चल सकता है। एल से एल इस प्रकार से कट जाएगा तो ए डैश क्या हो जाएगा आपका टू ए के बराबर हो जाएगा। इसका मतलब ए डैश का मान क्या हो गया आपका टू ए। कहने का क्या मतलब है, कहने का मतलब है कि यदि एक वायर लिया गया है एल लेंथ का और उसको हाफ से मोड़ दिया जाए उसी के ऊपर, तो उसका लंबाई क्या हो जाएगा आधा हो जाएगा, और उसका जो मोटाई है क्रॉस सेक्शन का एरिया क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा, तो वो कितना हो जाएगा डबल हो जाएगा। एल क्या हो जाएगा आधा, एरिया क्या हो जाएगा डबल, तो फिर रेजिस्टेंस क्या हो गया, ये है आर और ये क्या है आर डैश, ये है पुराना रेजिस्टेंस और ये क्या हो गया नया रेजिस्टेंस। तो आर बराबर क्या हो गया रो एल बाय ए। तो नया रेजिस्टेंस क्या हो गया रो एल डैश बटा ए डैश। रो का मान क्यों नहीं बदलेगा, क्योंकि वही मटेरियल है, मटेरियल यहाँ हम लोग चेंज नहीं कर रहे तो रो का मान भी नहीं बदलेगा। तो आप देख सकते हैं ये पुराना रेजिस्टेंस है और ये नया रेजिस्टेंस है। तो पुराना रेजिस्टेंस और नया रेजिस्टेंस में तो बहुत फर्क होगा, तो इसको मान लेंगे हम लोग इक्वेशन वन और इक-, इसको इक्वेशन मान लेंगे टू।
तो अब हम लोग कैसे निकालेंगे कि पुराना रेजिस्टेंस नए रेजिस्टेंस का कितना होगा? तो या तो इक्वेशन वन बाय टू कर सकते हैं या टू बाय वन कर सकते हैं, जैसे भी आपको मन हो तो आपको नया रेजिस्टेंस मिल जाएगा। तो यदि हम लोग इक्वेशन वन बाय टू करते हैं तो आर बटा आर डैश ये क्या हो जाएगा? रो एल बाय ए बटा रो एल डैश बटा ए डैश, इस प्रकार से हम लोग कर सकते हैं। तो रो से रो तो कट गया। आगे जब हम लोग बढ़ेंगे तो इस प्रकार से हम लोग इसको बना सकते हैं। यहां देखिए आर बटा R dash is equal to L बटा ए, और बताइए एल डैश क्या हो गया आपका? एल बाय टू, और ए डैश क्या हो गया आपका? टू ए। जिसको जब आगे बढ़ेंगे तो लिख देंगे आर बटा R dash is equal to ये एल बाय ए हो गया और बटा क्या हो गया? एल बटा फोर ए। इस प्रकार से आपको कैलकुलेशन करते जाना है। फिर हम लोग क्या लिखेंगे? आर बटा R dash is equal to क्या हो गया? एल बटा ए इंटू क्या हो गया? फोर ए बटा एल। तो एल से एल कट जाएगा, ए से ए कट जाएगा, तो आर इज इक्वल टू क्या हो गया? फोर आर डैश, या फिर आर डैश बराबर क्या हो जाएगा? आर बटा फोर। मतलब ये जो नया रेजिस्टेंस है, आर डैश क्या है? न्यू रेजिस्टेंस, और आर आपका क्या हो गया? पुराना रेजिस्टेंस। इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि आर डैश जो नया रेजिस्टेंस है, आर डैश जो नया रेजिस्टेंस है वह पुराना रेजिस्टेंस के चार गुना कम होगा। तो यदि पुराना रेजिस्टेंस चार ओम बताया गया है तो नया रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा आपका? वन ओम आंसर हो जाएगा। तो यहाँ इस प्रश्न में हम लोगों ने देखा कि इस वायर को इसी पर हम लोग डबल कर दे रहे हैं। तो ऐसे ऐसे बहुत सारे प्रश्न आपको आपके हेल्प बुक में मिल जाएंगे, उन सारे प्रश्नों को आप सॉल्व कर लीजिए। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न में आता है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे इसको थोड़ा शॉर्ट में बनाया गया है, लेकिन मैंने डिटेल में आपको बता दिया किस प्रकार से आप इसको बनाएंगे। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।